मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज हिंदी विषय में पाठ छः chacha chakkan ne chitra tanga। रचनाएं। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने हास्य के माध्यम से ऐसे व्यक्ति का चित्रण किया है जो खुद ठीक से काम नहीं करते, वे ही सारा काम करते हैं, इसका केवल दिखावा करते हैं। बच्चों, इस पाठ में chacha chakkan ne chitra टांग चित्र टांगा, इस पाठ में लेखक ये कहना चाहते हैं कि जिसे कोई काम करने का ढंग नहीं आता है, पर कभी-कभार जब वो कोई काम करता भी है तो उसमें वो पूरे परिवार के लोगों को उलझा देता है कि लोग परेशान हो जाते हैं। और उसके बाद भी वो ऐसा दिखावा करते हैं कि जैसे सारा काम मैंने किया है। तो चलो हम देखते हैं इस पाठ में आगे क्या है। बच्चों, ये चित्र देखो, ये चित्र किसान के ऊपर दिख रहा है, किसान से संबंधित है। तो इसमें खाली स्थान क्या लिखा है पहले हम वो पढ़ते हैं। किसान के दैनिक जीवन चक्र द्वारा कारक चिन्ह पहचान कर वाक्य पूर्ण करो। बच्चों, हमें चित्र देखना है और ये ना किसान के जीवन पर आधारित है, तो हमें पढ़ना है और देखना है कि जो खाली स्थान है इसमें क्या आएगा। किसान डैश बीज लिए, तो ये खाली जगह पे क्या आएगा? किसान ने बीज लिए। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? ने। यहाँ पे वाक्य लिखा हुआ बच्चों, इसमें से हमें चुनकर यहाँ पे सही वाक्य लिखना है। दूसरा, हल डैश कंधे पे रखा, हल को कंधे पे रखा। किसान कभी भी हल को अपने कंधे पे रखते हैं। देखो ये किसान भाई ने अपने कंधे पे हल रखा है ना। तीसरा, बैलगाड़ी खेत गया। इधर क्या आएगा? बैलगाड़ी डैश खेत गया, बैलगाड़ी से खेत गया। किसान किसमें बैठकर खेत में जाते हैं? बैलगाड़ी से। तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों? से। बैलगाड़ी से खेत गया। कौन गया? किसान। चौथा, हल से बैलों डैश अलग किया। हल से बैलों को अलग किया। यहाँ पे क्या आएगा? को।
हल में से दोनों बैलों को अलग किया। हल से बैलों को अलग किया। पांचवा, हल डैश बैल खोले। यहाँ पे क्या आएगा? हल से बैल खोले। ये बैल ना ऐसे हल में बंधे रहते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा? हल से बैल खोले। ये हल में से बैल को खोल दिए। किसान डैश पत्नी भोजन लाई। किसान यहाँ पे आएगा की, किसान की पत्नी भोजन लाई। ये देखो, किसान की पत्नी है, वो अपने पति के लिए भोजन लाई। सातवां, चटाई डैश बैठकर लोगों ने भोजन किया। तो क्या आएगा? चटाई पर बैठकर दोनों ने भोजन किया। घर जाते समय प्रार्थना की, डैश पालनहार हमारे खेत की रक्षा करना। तो यहाँ पे क्या आएगा? हे। घर जाते समय प्रार्थना की, हे पालनहार हमारे खेत की रक्षा करना। ये देखो, दोनों जन हाथ जोड़ के भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे भगवान, हम अब हम घर जा रहे हैं, अब आप हमारे खेतों की रक्षा कीजिए। ठीक है, तो चलो बच्चों, अब हम चचा छक्कन पाठ पढ़ेंगे। चचा छक्कन कभी कभार कोई काम अपने जिम्मे क्यों ले लेते हैं? घर भर को तिनगी का नाच नचा देते हैं। तिनगी का नाच मतलब बहुत परेशान कर देते हैं। ये कीजो वो कीजो, बोलते हैं ये करो वो करो, घर बाजार एक हो जाता है। दूर क्यों जाओ, परसों की ही बात है। तो बोलते हैं पहले की बात को छोड़ो, दूर मत जाओ, अभी परसों की ही बात है। दुकान से चित्र का अभी चौखट लगकर आया, उस वक्त तो वह दीवान खाने में रख दिया गया। एक चित्र है, उसमें चौखट लगा के लेके आते हैं, फ्रेम बना के लेके आते हैं। उस वक्त तो वह दीवान खाने में रख दिया गया। शाम कहीं चच्ची की नज़र उस पर पड़ी तो बोली, छुट्टन के अब्बा, चित्र कब से रखा हुआ है, देखो बच्चों का घर ठहरा, कहीं टूट फूट गया तो बैठे बिठाए रुपए दो रुपए का धक्का लग जाएगा।
बच्चों, वो बाजार से ये लोग फ्रेम लेके आते हैं तो चाची क्या बोलती है, चाची की नज़र उस पर पड़ती तो बोलती है, छुट्टन के अब्बा ये चित्र को कहीं पे रख दो, घर में बच्चे हैं, किसी के हाथ से धक्का उक्का लग जाएगा तो वो टूट जाएगा और हम लोगों को उसका नुकसान उठाना पड़ेगा। एक काम करो, इसको उठा के कहीं पे रख दो। कौन टांगेगा इसको? पूछती है, इसको कौन टांगेगा, ये फ्रेम है, इसको दीवार में कौन लगाएगा? टांगता और कौन? मैं खुद टांगूंगा, कौन सी बड़ी बात है, मैं अभी सब खुद कुछ सब कुछ खुद ही किए लेता हूँ। तो बोलते हैं कि नहीं, इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसको दीवार पे तो टांगना है, मैं टांग देता हूँ, ये कोई बड़ी बात थोड़ी ना है, देखो अभी मैं अपना पूरा काम खुद ही कर लूँगा। कहने के साथ ही शेरवानी उतार चचा चित्र टांगने, वो शेरवानी पहने थे उसको उतार देते हैं और चित्र टांगने को तैयार हो गए। इमामी से कहा, बीबी से दो आने पैसे लेकर कीले ले आओ। फिर वो इमामी को क्या बोलते हैं कि बीबी से पैसे ले लो दो आने और जाके कीले लेके आओ। कील ठोकते ना बेटा, तभी तो फ्रेम को टांगेंगे। इधर वो दरवाजे से निकला, उधर मौदे से कहा, मौदे मौदे जाना ईमानी के पीछे, कहो तीन तीन इंच की हो कीले। फिर वो पहले तो ईमान इमामी को भेजते हैं कि कील के पैसे ले आओ, बीबी बीबी से दो आने लेकर कीले ले आओ। फिर उसके बाद मौदे को भी बोलते हैं, मौदे जाना ईमानी के पीछे। मौदे को बोलते हैं तुम ईमानी के पीछे जाओ। पहले तो ईमानी को बोल देते हैं जाके कीले लेके आओ, फिर मौदे को बोलते हैं कि उसके पीछे जाओ, कहो तीन तीन इंच की हो कीले। मौदे को बोलते हैं ईमानी के पीछे जाओ और उससे कहो कि तीन तीन इंच की कीले लेकर आए। भागकर जा जा पकड़ लो उसे रास्ते में ही। लीजिए चित्र टांगने का काम शुरू हो गया। अब आई घर भर की सामत। नन्हे को पुकारा, ओ नन्हे। फिर उसके बाद चचा क्या करते हैं, नन्हे को पुकारते हैं, नन्हे जा जाना जरा हथौड़ा ले आना। फिर नन्हे को उठाते हैं, बोलते हैं नन्हे हथौड़ा लेकर आओ, सीढ़ी की जरूरत भी तो होगी हमको। और बोलते हैं हथौड़ा लेके आओ और हमको तो सीढ़ी की भी जरूरत होगी। अरे भाई लल्लू, जरा तुम जाकर किसी से कह देते सीढ़ी यहाँ लाकर लगा दे। और हाँ देखना, वो लकड़ी के तख्ते वाली कुर्सी भी लेते लेते आते तो खूब होता। छुट्टन बेटे, चाय पी ली? जरा जाना तो अपने उन हमसाए मी, मीर बाकर अली के घर कहना अब्बा ने सलाम कहा है और पूछा है आपकी टांग अब कैसी है? और कहियो वो जो है ना आपके पास, क्या नाम है उसका? एलो भूल गया। पल्लू था कि टल टल्लू, ना जाने क्या था। खैर वो सब भी था। तो यूँ कह दीजो कि वो जो आपके पास आला है ना जिससे सीध मालूम होती है वो जरा दे दीजिए, चित्र टांगना है। जइयो मेरे बेटे, पर देखना सलाम जरूर करना और टांग का पूछना ना भूल जाना। अच्छा हे ठहरे रहो, सीढ़ी पर रोशनी कौन दिखाएगा हमको? फिर बोलते हैं अरे ठहरे रहो, सीढ़ी पर तो रोशनी भी दिखाना पड़ेगा। आ गया इमामी, ले आया किले, मौदा मिल गया था, तीन तीन इंच ही की है ना, बस बहुत ठीक है, ये लो सुतली, मंगवाने का तो ध्यान ही नहीं रहा। फिर चाचा को याद आता है, अरे मैंने तो सुतली मंगवाया ही नहीं, अब क्या करूं? जाना मेरे भाई, जल्दी से हवा की तरह जा और देखो, बस गज सवा गज हो सुतली, ना बहुत मोटी हो ना पतली हो, कह देना चित्र टांगने के लिए चाहिए। फिर बोलते हैं अरे भाई हल तुम जल्दी से हवा की तरह जाओ और सुतली लेकर आओ। सुतली मोटी भी नहीं होनी चाहिए, पतली भी नहीं होनी चाहिए, ले आ। दद्दू मियाँ इसी वक्त सबको अपने अपने काम की सूझी है, यूं नहीं कि आकर जरा हाथ बटाए। अब बोलते हैं इसी समय सब लोग अपना अपना काम करने के लिए सबको आ गया है, ऐसा नहीं कि मुझे आके हाथ बटाए। लीजिए साहब, जैसे तैसे चित्र टांगने का समय आया, मगर जो होना था वही हुआ। चचा उस चित्र को उठाकर जरा वजन कर ही रहे थे कि हाथ से छूट गया। चचा जैसे चित्र को उठाए तो वो उनके हाथों से छूट गया, गिरकर शीशा चूर चूर हो गया। और जब वो गिर गया नीचे तो उसके ऊपर का शीशा टूट गया, चूर चूर हो गया। हाय हाय कहकर सब एक दूसरे का मुंह ताकने लगे। चचा ने अब किरचों को उठाना चाहा कि शीशा उंगली में चुभ गया। चचा सोचे कि जो कांच टूट गया है उसको मैं उठा लेता हूँ, लेकिन शीशा उनकी उंगली में चुभ गया। खून की धार बहने लगी और उनके हाथ से खून बहने लगा।
सब चित्र को भूल अपना रुमाल ढूँढने लगे और वो अभी चित्र को भूल गए और रुमाल ढूँढने लगे। रुमाल कहाँ से मिलेगा? रुमाल था शेरवानी की जेब में। रुमाल कैसे मिलेगा? वो तो चचा ने शेरवानी की जेब में रख दिया था। शेरवानी उतार कर ना जाने कहाँ रखी थी। अब जनाब घर भर ने चित्र टांगने का सामान ताक पर रखा और शेरवानी की ढूंढाई होने लगी। अभी चित्र टांगने का जितना भी सामान था सब लोग उसको साइड में रख देते हैं और चचा की शेरवानी ढूँढने में लग जाते हैं। चचा कमरे में नाचते फिर रहे थे। चचा कमरे में घूम रहे थे, कभी इससे टकराते कभी उससे टकराते। सारे घर से ही किसी को इतना ख्याल नहीं कि मेरी तो शेरवानी ढूंढ ढूंढ निकाले और क्या झूठ कहता हूँ कुछ। छः छः आदमी हैं और एक शेरवानी नहीं ढूंढ सकते। अभी पाँच मिनट भी तो नहीं हुए मैंने उतार कर रखी है भाई। ऊपर से बोलते हैं कि घर में पाँच छः लोग हैं और मेरी शेरवानी को भी नहीं ढूंढ पा रहे हैं, अभी तो मैंने उतार कर रखी थी। आगे देखते हैं। छक्कन मियाँ बड़बड़ा उठे। फिर छक्कन मियाँ को गुस्सा आ जाता है, वो बोलने लगते हैं। इतने में चचा किसी जगह से बैठे बैठे उठते हैं और देखते हैं कि शेरवानी पर ही बैठे हुए थे। फिर चचा उठते हैं तो क्या देखते हैं कि शेरवानी पर तो वो खुद ही बैठे हुए थे। आप पुकार पुकार कर कह रहे हैं, अरे भाई रहने देना, शेरवानी ढूंढ ली हमने। और सबको बोलते हैं, अरे भाई रुक जाओ, कोई शेरवानी को मत ढूंढो, मैंने शेरवानी को ढूंढ ली है। हमको तो आंखों के सामने बैल भी खड़ा हो तो नजर नहीं आता। ऊपर से बोलते हैं तुम लोगों को तो आंखों के सामने बैल भी रहेगा लेकिन नजर नहीं आएगा। अरे भाई कैसे नजर आएगा, चचा तो खुद शेरवानी पे बैठे हुए थे। आधे घंटे तक उंगली बांधती बांधती रही। नया शीशा मंगवाकर चौखट में जड़ा और दो घंटे बाद फिर चित्र टांगने का सिलसिला शुरू हुआ। फिर से वो शीशा, नया शीशा लेके आया, उसको चौखट में जड़ दिया। दो घंटे के बाद फिर से फिर से शीशा ये चित्र को टांगने का काम शुरू हुआ। औजार आए, सीढ़ी आई, चौकी आई, मोमबत्ती लाई गई। चचा जान सीढ़ी पर चढ़ रहे हैं और सारा घर अर्धवृत्ताकार की सूरत में सहायता करने को कील कांटे से लैस खड़ा है। दो आदमी ने सीढ़ी पकड़ी तो चचा जान ने उस पर कदम रखा, उस पर पहुंचे।
ऊपर पहुँचे। एक ने कुर्सी पर चढ़कर कीलें बढ़ाई, एक कील ले ली, दूसरे ने हथौड़ा ऊपर पहुंचाया कि कील हाथ से छूटकर नीचे गिर पड़ी। खिसियानी आवाज में बोले, ए लो, अब ये कील हाथ से छूटकर गिर पड़ी, देखना कहाँ गई। अब जनाब सबके सब घुटनों के बल टटोल टटोल कर की कील तलाश कर रहे हैं और चच्चा मियाँ सीढ़ी पर खड़े लगातार बड़बड़ा रहे हैं। कील बेटा नीचे गिर जाती है तो सब लोग उसको ढूँढने लगते हैं और जो चच्चा मियाँ हैं वो सीढ़ी पे खड़े होके चिल्ला रहे थे, बड़बड़ा रहे थे, मिली, अरे ढूंढा, अब अब तक तो मैं सौ बार तलाश कर लेता, अब मैं रात भर सीढ़ी पर खड़ा खड़ा सूख जाऊंगा, नहीं मिलती तो दूसरी ही दे दो। चचा बोलते हैं, मिला क्या तुम लोगों को? अभी अगर मैं होता तो मैं कित फटाक से ढूंढ लेता, रात भर क्या मैं खड़ ये सीढ़ी पर खड़ा रहूंगा? नहीं मिल रही है तो एक काम करो, मुझे दूसरी दे दो। अंधो। यह सुनकर सबकी जान में जान आती है, तभी पहली कील मिल जाती है। अब कील चचा जान के हाथों में पहुंचाते हैं तो मालूम पड़ा कि हथौड़ा गायब हो चुका है। यह हथौड़ा कहाँ चला गया? कहाँ रखा था मैंने? उल्लू की तरह आंखें फाड़े मेरा मुंह क्या ताक रहे हो? छह आदमी और किसी को मालूम नहीं हथौड़ा मैंने कहाँ रख दिया। अब हथौड़ा मिला तो चचा ये भूल बैठे कि नापने के बाद कील गाड़ने को दीवार पर निशान किस जगह लगाया था। सब बारी बारी कुर्सी पर चढ़कर कोशिश कर रहे थे कि शायद निशान नजर आ जाए। हर एक को अलग-अलग जगह निशान दिखाई देता है। आखिर फिर पटरी ली और कोने में चित्र टांगने की जगह को दोबारा नापना शुरू किया। चित्र कोने से 35 इंच के फासले पर लगा हुआ था। चित्र कहाँ लगा था? कोने से 35 इंच के फासले पर। 12 और 12 और कितने इंच और? बच्चों को जबानी हिसाब का सवाल मिला। ऊंची आवाज में सभी ने सवाल हल करना शुरू किया और जवाब निकला तो किसी का कुछ था और किसी का कुछ। एक ने दूसरे को गलत बताया। इसी तू तू मैं मैं में सब भूल बैठे कि असल सवाल क्या था। नए सिरे से नाप लेने की जरूरत पड़ गई। चचा ने अब सुतली से नापने का इरादा बनाया और इस चक्कर में सुतली हाथ से छूट गई और चचा आ गिरे ज़मीन पर। कोने में सितार रखा था। उसके सारे तार चचा जान के बोझ से एकदम झनझना कर टुकड़े टुकड़े हो गए। साइड में सितार रखा हुआ था, चचा जान उसके ऊपर गिर गए तो सितार के टुकड़े टुकड़े हो गए। बहुत मुश्किलों के बाद चचा जान फिर से कील गाड़ने की जगह तय करते हैं। बाएँ हाथ से उस जगह कील रखते हैं और दाएँ हाथ से हथौड़ा संभालते हैं। पहली ही चोट जो पड़ती है तो सीधी हाथ के अंगूठे पर। चचा सी सी करके हथौड़ा छोड़ देते हैं। चचा क्या करते हैं, कील को ठोकने जाते हैं तो अपने अपने हाथ के अंगूठे पर ही मार देते हैं और चिल्लाने लगते हैं, सी सी करके हथौड़ा भी छोड़ देते हैं। वह नीचे आकर गिरता है और हथौड़ा नीचे गिर जाता है। किसी के पाँव पर हाय हाय उफ ओ और मार डाला शुरू हो जाती है। अब नए सिर अब नए सिरे से कोशिश शुरू हुई। कील और आधा हथौड़ा दीवार में और चचा अचानक कील गड़ जाने से इतनी ज़ोर से दीवार से टकराए कि नाक ही पिचक कर रह गई। कोई आधी रात का वक्त होगा, जैसे तैसे चित्र टंगा, वो भी कैसा टेढ़ा मेढ़ा और इतना झुका हुआ कि अब गिरा कि अब गिरा कि तब गिरा। चित्र तो टंग जाता है, लेकिन वो इतना झुका हुआ रहता है कि अभी गिरेगा कि कब गिर जाएगा पता नहीं। चचा के सिवाय बाकी सब थकान से चूर नींद में झूम रहे थे। चचा को छोड़कर बाकी सब लोग बहुत थक गए थे और उन्हें बहुत नींद आ रही थी। नींद में वो लोग झूम रहे थे। चचा धम से उतरते हैं तो कहरी गरीब के पाँव पर पाँव। वो तड़प कर चीख उठी। चचा उतरते उतरते हैं तो उनका पैर कहारी के पाँव पर लग जाता है, वो चीख उठती है। उसकी चीख से चचा परेशान तो हुए, मगर दाढ़ी पर हाथ फेर कर बोले, इतनी सी बात थी, लो चित्र भी लग गया। इस काम के लिए लोग मिस्त्री बुलवाया करते हैं। फिर सब हो जाता है तो चचा बोलते हैं, इतनी सी बात थी, लो चित्र भी लग गया, चित्र को लग गया। इतनी छोटी सी तो बात थी, सिर्फ़ चित्र तो लगाना था। इस काम के लिए लोग मिस्त्री बुला बुलवाया करते हैं।
और चचा नीचे उतरकर अपने चित्र को देख रहे हैं, लेकिन बाकी सब लोग इतने थक गए थे कि सब के सब सो जाते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा पाठ समाप्त होता है। अब हम इसके शब्द वाटिका देखते हैं। दीवान खाना, बैठक का कमरा, आला, सीधा नापने का यंत्र, किरच, कांच का नुकीला टुकड़ा, मुहावरे, नाच नचाना, अपने ढंग से काम कराना, शामत आना, बुरा समय आना, हाथ बटाना, सहायता करना, मदद करना, तू तू मैं मैं करना, बहस करना। जो यहाँ पर हमारा पाठ समाप्त होता है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरी पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी इस पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। ओके बच्चों, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। बाय बाय बच्चों।